दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इन पांच गुणों वाली औरत पति के लिए होती है बहुत भाग्यवान। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि वे कौन सी औरतें हैं जो अपने पति के लिए बहुत ही भाग्यशाली साबित होती हैं। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना और अच्छी तरह से समझना, लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि लाइक करने में आपका कुछ भी नहीं जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, किसी पत्नी का उसके पति के जीवन में इतना महत्व होता है कि अगर पत्नी सौभाग्यशाली हो तो पति का जीवन खुद ब खुद खुशहाल हो जाता है। लेकिन यदि पत्नी घर की लक्ष्मी ना होकर कर्कशा हो और उसमें अच्छे गुणों का अभाव हो तो वह घर के साथ साथ पति के खुशहाल जीवन को भी नरक में बदल देती है। दोस्तों, ऐसे में आज स्त्रियों से संबंधित कुछ अहम बातें बताने जा रहे हैं कि जिस स्त्री में ये पांच गुण होते हैं वो अपने पति के लिए हमेशा भाग्यशाली साबित होती है। आइए जानते हैं उन गुणों के बारे में जरा विस्तार से। दोस्तों, नंबर एक, ऐसी स्त्री जो धर्म के मार्ग पर चलते हुए अपने जीवन को आगे बढ़ाने में विश्वास रखती हो, अर्थात जो स्त्री ईश्वर में विश्वास रखती हो उसके घर में हमेशा बहार रहती है। दोस्तों, उसके पति के साथ साथ उसके घर के अन्य सदस्यों का जीवन भी खुशहाल रहता है। दोस्तों, नंबर दो है ऐसी स्त्री जिसकी इच्छाएं सीमित हों, क्योंकि महिलाओं की इच्छाएं पूरी करने की चाहत में कई बार पति गलत काम कर बैठता है। ऐसे में उसके लिए काफ़ी समस्याएं खड़ी हो सकती हैं और उसका जीवन नरक बन जाएगा। लेकिन अगर स्त्री की इच्छाएं सीमित हों, संतोष रखने वाली हो, तो उसके पति का घर और उसका पति सभी खुशहाल रहते हैं। दोस्तों, नंबर तीन, ऐसी स्त्री जिसमें धैर्य हो, अर्थात जो स्त्री अपने पति के साथ हर परिस्थितियों में साथ निभाए, उसके पति का जीवन हमेशा खुशहाल रहेगा। दोस्तों, क्योंकि एक पत्नी के अंदर ऐसी शक्ति होती है कि वह अपने पति के हर बुरे काम से दूर रख सकती है। दोस्तों, ऐसे में अगर आपकी पत्नी के पास धैर्य है तो आपका जीवन खुशियों से भरा रहेगा। दोस्तों, नंबर चार है, यदि आपकी पत्नी को गुस्सा नहीं आता है तो भी आपका जीवन खुशहाल रहेगा। दोस्तों, क्योंकि हर पति ऐसी ही पत्नी चाहता है जो उसकी बातों को समझे, बेवजह गुस्सा ना करे जिससे घर में विवाद पैदा ना हो और उसका जीवन हमेशा खुशियों से भरा रहे। लेकिन दोस्तों, आजकल के ज़माने में ऐसी पत्नी मिलना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि आजकल की तो लड़कियां बात-बात में गुस्सा करती हैं और वो अपने पति से हर अपनी बात गुस्सा करके मनवा लेती हैं। दोस्तों, अगर आपको ऐसी पत्नी मिल गई है जिसको गुस्सा नहीं आता है तो आप बड़े नसीब वाले हैं। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो में आगे और बताते हैं आपको नंबर पाँच का पॉइंट। दोस्तों, नंबर पाँच है पत्नी की भाषा और बोली अगर बहुत है तो उसके पति का घर हमेशा खुशियों से भरा रहेगा। दोस्तों, लेकिन अगर आपकी पत्नी कड़वा बोलती है, उसकी बोली भी मिठास नहीं है, तो वह अपने पति को हमेशा अलग-अलग तरह की मुसीबतों में डाल देती है। दोस्तों, जिससे उसके पति का घर और जीवन दोनों नरक बन जाते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको भाग्यशाली महिलाओं के कुछ महत्वपूर्ण गुण बताए। अगर आपकी पत्नी के भी अंदर ये गुण हैं तो समझिए आप भाग्यशाली हैं। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिए और इस जानकारी को दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक आदि पर दिल खोल कर शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। अब चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस।